पूरा हो चुका होगा पोदो की लंबा ही अब इस समय बढ़ रही होगी साथी साथ इनमें बालियां बननी शुरू हो जाती हैं जिसे हम जन्निक अवस्ता कहते हैं जब बालियां आप निकली हुई खेत में दिखाई देती हैं उसके एक महीना पहले वास्ता में बालियां बननी शुरू हो जाती हैं जो हमें किसान भाई आखों से दिखाई नहीं देती ये जन्निक अवस्ता होती है और इस अवस्ता पर आपको नाटोजन का प्रियोग करना चाहिए जो आपकी एक तिहाई मातर है उसका प्रियोग करें जो भी संस्तुत दर हो और जैसा किसान भाई जानते हैं कि नाटोजन को धान में तीन बार लगाया जाता है तो अब अंतिम खुराग का समय आ गया है मोटे तोर पर रोपाई के 55-60 दिन पर इस खुराग का आपको प्रियोग करना चाहिए साथी साथ जब जन्नी का वस्ता होती है बालिया बन रही होती है पोदे के अंदर या वो बहार निकलाती है उस समय पर पानी की भी कमी नहीं होनी चाहिए इस अवस्ता पर आपको अपनी मिट्टी को हमेशा गीला रखना है इसके लिए हो सके तो आप 2-3 सेंटिमीटर पानी अपने खेत में खड़ा रखें चाहे धान आपने सीधी बिजाई से लगाया हो चाहे आपने रोपाई विदी से लगाया हो दोनवे दशाओं में इस अवस्ता पर खेत में नमी की कमी नहीं होनी चाहिए इसी प्रकार धान की फसल में इस समय पर आपके खर्पतवार भी रह गए होंगे क्योंकि शुरू में आप 30-35 जिन तक रसानिक विदी से भी खर्पतवारों का नियंतर कर लेते हैं लेकिन इस अवस्ता पर कोई भी रसानिक विदी काम नहीं आएगी अब जब खेत में आपके पानी खड़ा हो तो आप वहां से खर्पतवारों को निकाल दे भाईयों ये धान का पोदा है इसमें औरिकिल और लिग्यूल सन्नचना दिखाई देती है अगर आप पत्ती को हटाएंगे तो ये आप देखे ध्यान से ये लिग्यूल है ये सन्नचना लिग्यूल है जो धान के पोदे में होती है और जो आम तोर पर घासे धान में होती है उनमें सन्नचना नहीं पाए जाती साथी साथ इसमें साइड में आपको ओरीकल दिखाई देगा दो लोबाली सनचना दो कान की तरह होते हैं ये आपका बड़ा सावक है जिसको इकाईनो कलोगा करुस गैली कहते हैं इसकी पत्ती का आवरन अगर आप खटाते हैं तो इसमें ओरीकल और लिगूल जो आपने धान की फसल में देखा है इसमें नहीं पाय जाता आप कोई भी पत्ता हटा के देख लेए यहां होना चाहिए जहाँ पर पत्ती का ब्लेड और आवरन मिलते हैं यहाँ पर कोई भी औरीकिल या लिगूल नहीं है फिर एक पत्ता उखाड़ी है आप यहाँ पर कुछ नहीं होगा यह कोलोनम खर्पदवारा इकाईनोकिला कोलोनम जिसे सावक कहते हैं इसके भी पत्ते के आवरन को आप हटा के देखेंगे तो इसमें औरीकिल या लिगूल कुछ दिखाई नहीं देगा यहाँ आपको कुछ दिखाई नहीं देगा यह आप ध्यान से देखें यह यहाँ पर औरीकिल और लिगूल होना चाहिए जो के नहीं होता आप और पत्ता हटा के देख सकते हैं यहाँ पर कोई सन्मचना नहीं है जिन किसान भाईयों ने धान की बीज फसल लगाई है यानि जो किसान भाई बीज उत्पादन कर रहे हैं उनको भी विशेश ध्यान देने की आवश्यक्ता है जो दूसरी किस्म के पोध है आपकी फसल में दिखाई दे रहे हो ओफ टाइप हो उन सब को निकाल दें